राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण इस पर, छोटों को प्यार और बराबर वालों को तहे दिल से नमस्कार करती हूँ। आज हम चातुर्मास के महात्म्य का अंतिम अध्याय सुनेंगे। मैंने आपको चातुर्मास के 31 अध्याय सुनाए हैं। आज मैं आपको अंतिम अध्याय सुनाऊंगी। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपको चातुर्मास के महात्म्य को सुनकर संपूर्ण फल प्राप्त हुआ होगा। अगर आपको यह अध्याय भी अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी चातुर्मास के अंतिम अध्याय को सुनकर पुण्य लाभ मिले। और हमेशा की तरह अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद। आइए अब हम चातुर्मास के महात्म्य का अंतिम अध्याय सुनते हैं। इस अध्याय में आज मैं आपको चातुर्मास के स्नान की एक पुरानी कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक बार एक ब्राह्मण दंपति थे, उनके दो बेटियां थीं। एक बेटी का नाम रूपमती तो दूसरी का नाम गुणवती था। जैसा नाम था वैसी ही वे दोनों बेटियां थीं। बड़ी बेटी सुंदर थी तो छोटी बेटी गुणों की खान थी। दोनों की परवरिश ब्राह्मण दंपति ने बहुत अच्छे से करी। छोटी बेटी अपनी माँ की तरह धार्मिक प्रवृत्ति की थी, वह सब तरह के व्रत उपवास किया करती थी, जबकि बड़ी बेटी रूपमती कोई व्रत उपवास नहीं करती थी। देखते ही देखते दोनों विवाह लायक हो गई। तब एक दिन ब्राह्मण दंपति ने अपनी दोनों बेटियों का रिश्ता एक ही घर में कर दिया। तब एक दिन ब्राह्मण दंपति ने अपनी दोनों बेटियों का रिश्ता एक ही घर में छोटे बड़े भाई से कर दिया। दोनों बेटियों की शादी एक ही घर में हो गई। माता पिता भी आश्वस्त हो गए कि दोनों बेटियां एक ही घर में गई है तो वे एक दूसरे की जरूर मदद करेंगी। विवाह के कुछ वर्षों के बाद बड़ी बहन को दो पुत्र और एक पुत्री हुई, लेकिन छोटी बहन को कोई संतान सुख प्राप्त नहीं हुआ। बड़ी बहन का पति अच्छा कमाता था, जबकि छोटी बहन का पति ठीक ठाक कमा लेता था। तब एक दिन बड़ी बहन ने अपनी जिठानी का रुतबा दिखाया और उसने अपने सास ससुर से कहकर घर जमीन जायदाद में अपना बंटवारा करके अलग रहने लगी। छोटी बहू अपने सास ससुर के साथ पुराने मकान में रहने लगी। इस तरह समय व्यतीत होने लगा, लेकिन होने को कुछ और ही मंजूर था। छोटी बहन का पति मियादी बुखार में ही चल बसा। छोटी बहन पर एक के बाद एक दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। न तो उसे कोई औलाद सुख मिला, साथ ही अब तो उसका पति भी चल बसा।
छोटी बहन ने विधवा होना स्वीकार कर लिया। जब उसके माता-पिता अपनी छोटी बेटी से मिलने आए तो वे बोले कि बेटी, अब तुम अकेली हो, तुम हमारे साथ वापस घर चलो, हम तुम्हारा दूसरा विवाह करवाएंगे। लेकिन छोटी बेटी अपने माता-पिता से बोली कि माँ बाबूजी, मैं अकेली कहाँ हूँ, मेरे सास ससुर भी मेरे साथ हैं और अब मैं दूसरा विवाह नहीं करूँगी। अपनी बाकी की जिंदगी अपने सास ससुर की सेवा और धर्म कर्म में ही बिताऊंगी। इस तरह छोटी बेटी अपने सास ससुर की सेवा करने लगी, व्रत उपवास पूजा पाठ करने लगी। गांव की औरतें छोटी बहन के पास वार त्योहार की कहानियां सुनने के लिए आने लगे और बदले में वे उसे आटा, दाल, चीनी, रुपया, पैसा देने लगे। उसी से उसका घर चलने लगा। गुणवती बड़ी ही समझदार थी। कब समय निकल गया उसे पता ही नहीं चला। कुछ सालों के बाद उसके सास ससुर भी स्वर्ग को सिधार गए। समय कैसे पंख लगा कर के उड़ रहा था गुणवती को पता ही नहीं चला। अब वह स्वयं भी पचपन वर्ष की हो चुकी थी। बालों में सफेदी आ गई थी, शरीर पर झुर्रियां पड़ गई थी। तब एक दिन उसने चातुर्मास स्नान और व्रत करने का निश्चय किया। जब चातुर्मास का महीना लगा तो गुणवती सूर्य उदय होने से पहले उठी और तालाब पर स्नान करने के लिए गई। स्नान आदि करने के बाद उसने सूर्य नारायण भगवान को अर्घ दिया, तुलसा जी सींची, ठाकुर जी की पूजा करी। नगर और गांव की औरतें गुणवती के पास चातुर्मास की कहानियां सुनने के लिए आने लगी। गुणवती उन्हें चातुर्मास की कहानियां सुनाने लगी। इस तरह गुणवती पूरा समय धर्म कर्म में बिताने लगी और एक समय शाकाहारी भोजन करने लगी। तब एक दिन जब वह तालाब पर स्नान करने के लिए जा रही थी तो रास्ते में उसकी बड़ी बहन उसे मिली। तो उसने पूछा कि तू कहाँ जा रही है? तो गुणवती ने पूरी बात बता दी कि मैं चातुर्मास का स्नान और व्रत कर रही हूँ, तो मैं तालाब पर स्नान करने के लिए जा रही हूँ। तब बड़ी बहन ने भी मनी मन निश्चय किया कि मैं भी चातुर्मास में स्नान और व्रत करूंगी। तब बड़ी बहन अपने घर आई और घर आकर उसने अपने बेटा बहुओं से कहा कि आज से मैं भी चातुर्मास में स्नान और व्रत करूंगी। तुम लोग मेरे लिए काजू बादाम सूखे मेवे मंगवा लो और शाम को मेरे लिए अच्छा से अच्छा खीर पूड़ी कचौड़ी बनाना। इस तरह रूपमती भी चातुर्मास में स्नान और व्रत करने लगी। लेकिन रूपमती से पूरे दिन भूख बर्दाश्त नहीं होती थी। वह पूरे समय फल, मावे की मिठाई, दूध, काजू बादाम, चाय पानी खाती पीती रहती थी और शाम को तरह तरह के पकवान भोजन में अपनी बहुओं से कहकर बनवाती थी।
उधर गुणवती पूरा दिन भूखी रहती थी और शाम को कभी खिचड़ी तो कभी दलिया बनाकर अपना व्रत खोल लेती थी। इस तरह पूरा चातुर्मास का महीना निकल गया। जब पूरा चातुर्मास का महीना निकल गया तो गुणवती ने मन ही मन सोचा कि एक ब्राह्मण को भोजन जरूर कराना चाहिए। तब वह गंगा के तट पर पंडित जी को बुलाने के लिए जा रही थी। तभी रास्ते में उसकी बड़ी बहन फिर से मिल गई। उसने फिर से पूछा कि तू इतनी जल्दी जल्दी में कहाँ जा रही है? तब गुणवती ने कहा कि पूरा चातुर्मास बीत गया है, इसलिए मैं एक पंडित को भोजन कराने के इरादे से उन्हें गंगा तट पर बुलाने के लिए न्योता देने जा रही हूँ। तब बड़ी बहन छोटी बहन के ऊपर हंसते हुए बोली कि अरे तेरे पास खुद के खाने के लाले पड़े हैं, तू पंडित जी को क्या खिलाएगी? अरे मेरी मान, तू तो भगवान को बुला करके खिला। और जोर जोर से अपनी छोटी बहन के ऊपर हंसने लगी। लेकिन छोटी बहन गुणवती अपनी बड़ी बहन की बात पर बुरा नहीं मानी। छोटी बहन पूरे रास्ते यह सोचती गई कि मेरी बड़ी बहन सही कहती है, मैं तो भगवान को बुलाकर ही भोजन कराऊंगी। वो गंगा तट पर गई और वहां जोर जोर से आवाजें लगाने लगी, हे विष्णु भगवान मेरे घर खाना खाने के लिए आइए, हे विष्णु भगवान मेरे घर खाना खाने के लिए आइए। कई आवाजें लगाई लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। तब वह गंगा घाट की सीढ़ियां उतरती गई और आवाजें लगाती गई। गंगा का पानी उसके घुटनों से कमर तक, कमर से कंधों तक आ गया। लेकिन गुणवती घाट की सीढ़ियां उतरती गई और भगवान को आवाजें लगाती गई कि भगवान अगर आज आपने मुझे जवाब नहीं दिया तो मैं इस गंगा में डूबकर अपनी जान दे दूंगी, लेकिन आपका जवाब सुने बिना घर नहीं जाऊंगी। इस तरह गंगा का पानी कंधे से गले और गले से नाक तक आने ही वाला था कि तभी विष्णु भगवान वहां प्रकट हुए और गुणवती का हाथ पकड़कर उसे गंगा घाट से बाहर निकाला और कहा कि हे पुत्री, तू घर जा, घर जाकर तू मेरे लिए भोजन की तैयारी कर, मैं संध्या वंदन करके तुम्हारे घर खाने पर आऊँगा। गुणवती भगवान के दर्शन करके निहाल हो गई। वह खुशी के मारी जल्दी जल्दी घर आई। घर आकर उसने कुंवारी केवड़ी के गोबर से अपने घर को लीपा, आसन बिछाया, बर्तन मांज कर खिचड़ी बनाई और संध्या के समय भगवान का इंतजार करने लगी। कभी वह अपनी झोपड़ी के बाहर आती, कभी अंदर जाती।
तभी भगवान उसकी झोपड़ी में प्रकट हो गए। गुणवती ने आसन लगाया, भगवान को बैठाया और थाल परोस कर लोटे में जल भरा और थाल में खिचड़ी परोसी और उसके ऊपर घी डाला। विष्णु भगवान ने खिचड़ी खाई, पानी पिया और कहा कि अरे बुढ़िया माई, मैं तेरे चातुर्मास स्नान और व्रत से बहुत खुश हुआ, तू अपने लिए कोई वर मांग ले। गुणवती ने कहा कि भगवान मुझे आपके दर्शन हो गए, अब मुझे कुछ नहीं चाहिए। तब भगवान ने कहा कि बुढ़िया माई, तू पीछे मुड़ कर देख, देख तेरे बेटा बहू खड़े हैं। बुढ़िया ने कहा कि भगवान, बहू कहाँ से होगी, मेरे तो बेटा ही नहीं है। भगवान ने पुनः कहा, अरे तेरी बहू की गोदी में पोता भी तो है, तू देख तो सही पीछे मुड़कर। जैसे ही गुणवती ने पीछे मुड़कर देखा तो उसने देखा कि गठजोड़े के साथ बेटा बहू खड़े थे और बहू के गोदी में पोता भी था। गुणवती उनको निहारती ही रही, उसे अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। तभी विष्णु भगवान ने उसकी झोपड़ी को ठोकर मारी तो वह सुंदर मकान में बदल गया और भगवान अंतर्ध्यान हो गए। गुणवती वापस पलटकर भगवान को धन्यवाद देने के लिए हुई तो भगवान की चरण पादुका वहीं पड़ी थी। गुणवती ने चरण पादुका को उठाकर अपने सिर पर रख लिया तो कभी वह सीने से लगाती तो कभी चरण पादुका को चूमने लगती। गुणवती को भगवान विष्णु ने सारी खुशियां दे दी। उसका घर अन्न धन के भंडार से भर गया। जब दूसरे दिन उसकी बड़ी बहन को पता चला तो वह भागी भागी अपनी छोटी बहन के पास आई और पूरी बात पूछने लगी कि ये सब कुछ तेरे पास कैसे हुआ। तब गुणवती अपनी बड़ी बहन को धन्यवाद देते हुए बोली कि दीदी, आपने मुझे बहुत सही राह दी थी। आपने कहा था कि तू पंडित की बजाय भगवान को भोजन पर बुला के ला, इसलिए मैं गंगा घाट पर भगवान को ही भोजन पर बुलाने के लिए गई थी तो भगवान मेरे घर भोजन पर आए थे। यह सब कुछ उन्हीं के आशीर्वाद का फल है। यह घर, धन दौलत, बेटा बहू पोता, यह सब कुछ मुझे विष्णु भगवान ने चातुर्मास का स्नान और व्रत करने के पुण्य फल से दिया है। उसकी बड़ी बहन अपनी छोटी बहन से जल भुन गई। उसने मनी मन सोचा कि चातुर्मास का व्रत और स्नान तो मैंने भी किया था, मैं भी भगवान को खाना खाने के लिए बुलाने जाऊंगी। तब रूपमती ने यह बात अपने पति से कहा तो पति ने कहा, अरे भगवान, तेरी छोटी बहन तो दुखियारी थी, गरीब थी, तू तो ध्याई हुई है, तू देखा देखी मत कर, सब कर्मों से मिलता है। लेकिन रूपमती नहीं मानी। वह उसी समय गंगा तट पर विष्णु भगवान को खाने खाने का न्योता देने के लिए गई। उसने वहां भगवान को खूब आवाजें लगाई कि हे विष्णु भगवान, आप मेरी छोटी बहन के घर खाना खाने के लिए आए थे, उसने तो खिचड़ी खिलाई थी, मैं तो आपको तरह तरह के व्यंजन बना करके खिलाऊंगी, नरम नरम आसन पर बैठाऊंगी, चांदी के बर्तनों में भोजन परोसूंगी, आप मेरे घर भोजन करने के लिए आइए। लेकिन सुबह से दोपहर और दोपहर से शाम और रात हो गई, लेकिन रूपमती को कोई जवाब नहीं मिला। वह रोती बिलखती दुखी होते हुए मन महसूस कर अपने घर आ गई। तो हे विष्णु भगवान, चातुर्मास का फल आपने जैसा गुणवती छोटी बहन को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस अध्याय में आज मैं आपको एक पौराणिक और प्राचीन कहानी सुनाऊंगी। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक साहूकार दंपति अपने सात पुत्रों और एक लाडली बेटी के साथ रहते थे। साहूकार दंपति ने अपने सातों पुत्रों की शादी कर दी, लेकिन बेटी सबसे छोटी थी तो उसकी उम्र अभी शादी लायक नहीं थी। साहूकार दंपति ने अपने सभी बेटा बहुओं को एक दिन अपने पास बुलाया और कहा कि अगर हमें दोनों को कुछ हो जाए तो तुम मेरी बेटी का अर्थात तुम अपनी बहन का खूब अच्छे से ध्यान रखना। जब ये विवाह लायक हो जाए तो अच्छा लड़का घर वर देखकर इसकी शादी कर देना। इस तरह समय व्यतीत होने लगा। कुछ समय बाद साहूकार दंपति स्वर्ग सिधार गए। सातों भाइयों ने अपनी बहन और भाभियों ने अपनी प्यारी ननद का खूब अच्छे से ख्याल रखा। अपने बच्चों से पहले वे उसे खाना खिलाते थे। कोई भी सामान खरीद कर लाते तो पहले उसे देते थे, बाद में अपने बच्चों को देते थे। इस तरह समय व्यतीत होने लगा। जब सातों भाइयों की बहन विवाह लायक हुई तो भाई भौजाई ने उसके लिए लड़का ढूंढना शुरू किया। जब बहन को पता लगा कि उसके भाई और भाभी उसके लिए लड़का ढूंढ रहे हैं तो उसने अपने भाई भाभियों से कहा कि मैंने आजीवन कुंवारी रहने का प्रण लिया है, मैं विवाह नहीं करूंगी। भाई भाभियों ने बहुत समझाया, लेकिन बहन नहीं मानी। तब सभी ने अपनी बहन के प्रण की रक्षा करने के लिए उसका कहना मान लिया। बहन बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की थी। वह सभी तरह के व्रत, उपवास, पूजा पाठ किया करती थी।
जब एक बार चातुर्मास का महीना आया तो ननद ने चातुर्मास का व्रत किया तो भाभियों ने भी अपनी ननद के साथ चातुर्मास का स्नान और व्रत किया। पूरे चार महीनों में ननद खूब दान पुण्य करती। पूरे चार महीनों में ननद रोज सुबह जल्दी उठती, स्नान आदि करने के बाद सूर्य नारायण भगवान को अर्घ देती, तुलसी जी में जल सींचती, सुबह शाम दिया बाती करती, गाय को हरा चारा खिलाती, चिड़ी कबूतरों को दाना पानी देती, गरीबों को अन्न, वस्त्र, रुपया और तिल का दान करती रही और पूरे एक समय शाकाहारी भोजन करती रही। इस तरह चार महीने बीत गए। तब चातुर्मास की समाप्ति के दूसरे दिन भाभियों ने वनड़िया देव की कहानी सुनी और व्रत किया। तब भाभियों ने अपनी ननद से कहा कि बाईसा जो चातुर्मास का स्नान करते हैं तो चातुर्मास की समाप्ति के दूसरे दिन प्रतिपदा को वनड़िया देव की कहानी भी सुनते हैं और व्रत करते हैं। लेकिन ननद ने अपनी भाभियों से कहा कि मैं पराये पुरुष की न तो कथा सुनूंगी न ही व्रत करूंगी, इससे मेरा सतीत्व भंग हो जाएगा। जब ननद ने इस तरह से कहा तो वनड़िया देव कुपित हो गए। वनड़िया देव ने सोचा कि आज इसने मेरा अनादर किया है, कल कोई और करेगा, इसे तो चटका दिखाना ही पड़ेगा। तब वनड़िया देव ने सात भाइयों की बहन का सतीत्व भंग करने का निश्चय किया। तब एक रात्रि को जब सात भाइयों की बहन सो रही थी तो वनड़िया देव ने एक भंवरे का रूप बनाया और दरवाजे के छेद में से बहन के कमरे में गए और पुरुष बनकर बहन के बिस्तर पर गुलाब के फूल की पत्तियां बखेर दी, अंतर की शीशी उड़ेल दी और खाली शीशी वहीं रखकर वापस भंवरा बनकर दरवाजे से बाहर निकलकर चले गए। दूसरे दिन जब भाभी हमेशा की तरह अपनी ननद को उठाने के लिए गई तो उन्होंने देखा कि उनकी ननद के बिस्तर पर गुलाब के फूल की पत्तियां बिखरी हुई थी, अंतर की शीशी खाली पड़ी हुई थी। भाभियों के मन में गलत गलत विचार आने लगे कि हमारी ननद ऐसे बुरे खोटे काम करती है, दिन में तो धर्म का दिखावा करती है और रात्रि को खोटे कर्म करती है। सभी भाभियों ने अपने अपने पति से जाकर ननद की शिकायत लगाई। ऐसा सुनते ही सभी भाइयों को भी क्रोध आया। वो अपनी बहन को भरा बुरा कहने लगे। सभी भाई भी अपनी बहन के कमरे में आए और बहन से बोले कि हमने तुझे इतने लाड़ प्यार से रखा, तूने हमें कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा।
तू बड़ी ही कलंकनी है, हमारा मुंह काला कर दिया, पूरे गांव वाले हमारे ऊपर थू थू करेंगे। तब बहन बोली कि भाई मैंने ऐसा कुछ नहीं किया जिससे आपको शर्मिंदगी उठानी पड़े। भाई मैं कल भी पवित्र थी और आज भी पवित्र हूँ और मरते दम तक पवित्र ही रहूँगी। मुझे खुद नहीं मालूम कि मेरे बिस्तर के ऊपर गुलाब के फूल की पत्तियाँ और इत्र की खाली शीशी कहाँ से आई। भाई मैं सत्य कह रही हूँ, जब मैं रात्रि को सोई थी तो बिस्तर पर कुछ नहीं था, लेकिन जब सुबह सोकर उठी तो ये फूल की पत्तियाँ और इत्र मुझे मिला। भाई मैं अकेली सोई थी, मैं कभी पदभ्रष्ट नहीं हुई, मैं अपने धर्म पर आज भी अडिग हूँ। अगर आपको मेरे ऊपर विश्वास नहीं है तो आप मेरी अग्नि परीक्षा ले सकते हैं, आप चाहें तो मेरी निगरानी करके देख लें। भाइयों ने अपनी बहन की बात को स्वीकार किया। तब भाइयों ने एक राय करके बहन के कमरे की निगरानी करने लगे। उसी रात को अर्धरात्रि में वनड़िया देव ने भंवरे का रूप बनाया और सात भाइयों के बहन के कमरे में दरवाजे के छेद में से अंदर घुसा, अंदर जाकर पुरुष का रूप बना लिया। उस समय सात भाइयों की बहन गहरी नींद में सो रही थी। वनड़िया देव ने बहन के बिस्तर पर गुलाब के फूल की पत्तियां बखेरी और इत्र की शीशी उड़ेल दी। तभी सभी भाइयों को इत्र की खुशबू आई। सभी भाई भाभी बहन के कमरे के बाहर आकर दरवाजे के छेद में से देखा तो अंदर उन्हें एक पुरुष की आकृति दिखाई दी। सभी भाइयों ने खिड़की के अंदर से जाकर दरवाजा खोला और उस अनजान पुरुष को पकड़ लिया और कमरे से बाहर लेकर आए और पूछा कि तुम कौन हो, क्यों हमारी सती जैसी बहन के सत पर दाग लगाना चाहते हो? हमारी बहन ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा? हमारी बहन तो बेचारी गहरी नींद में सो रही है, तुम क्यों हमारी बहन के बिस्तर के पास खड़े थे? क्यों तुमने गुलाब के फूल की पत्तियां मेरी बहन के बिस्तर पर बिखेरी और क्यों इत्र उड़ेला? पूरी सच्चाई बताओ, नहीं तो हम तुम्हें राजा के पास लेकर जाएंगे, राजा ही तुम्हें सजा देंगे। तब वनड़िया देव महाराज बोले कि तुम्हारी बहन ने मेरा अनादर किया है, इसीलिए मैं उसे चटका दिखाने के लिए आया था। मैं वनड़िया देव हूँ। जो मनुष्य चातुर्मास में पूरे चार महीने तक व्रत करता है तो चातुर्मास की समाप्ति के अगले दिन प्रतिपदा को वनड़िया देव के नाम से मेरी कथा सुनता है और व्रत करता है।
जो प्रतिपदा के दिन कथा और कहानी नहीं सुनता, नहीं व्रत करता है, मैं उनके ऊपर झूठा कलंक लगा देता हूँ। यदि मैं ऐसा नहीं करूँगा तो कलयुग में मुझे कौन पूजेगा। तुम्हारी बहन ने भी चातुर्मास का स्नान और व्रत किया, लेकिन प्रतिपदा के दिन न तो कहानी सुनी न ही मेरा व्रत किया, बल्कि उसने मेरा अपमान किया, इसीलिए मैं उसे ये सजा दे रहा हूँ। तब सातों भाइयों ने कहा कि हे वनड़िया देव, आप तो महान हैं, मेरी बहन तो ना समझ है, अब आप ही कोई उपाय बताइए जिससे मेरी बहन के ऊपर यह लगा हुआ कलंक मिट जाए। आप कोई उपाय बताइए। तब वनड़िया देव ने कहा कि तुम्हारी बहन चिड़ी कबूतरों को दाना पानी डाले, गाय को हरा चारा खिलाए, कौवों को खीर पूड़ी और पुए बनाकर के खिलाए, भिखारियों को भोजन कराए, चींटियों को आटा और शक्कर खिलावे, तो उसके ऊपर से ये कलंक उतर जाएगा। तब भाइयों ने कहा कि हे वनड़िया देव, गांव वालों को कैसे पता चलेगा कि हमारी बहन का ये कलंक उतर गया, इसके लिए भी कोई उपाय बताइए। तब वनड़िया देव ने कहा कि इस गांव का राजा भगवान विष्णु का एक सुंदर मंदिर बनवा रहा है। उस मंदिर के ऊपर सोने का कलश चढ़ाया जाएगा। यह कलश हर कोई व्यक्ति नहीं चढ़ा सकता, केवल एक सती महिला ही इस कलश को चढ़ा सकती है। जब राजा ढिंडोरा पिटवाएगा कि कलश स्थापित करने के लिए एक सती महिला की जरूरत है, तो पूरे गांव में तुम्हारी बहन के अलावा कोई सती महिला नहीं है। यह सोने का कलश तुम्हारी बहन ही चढ़ाएगी, तब उसका कलंक दूर हो जाएगा। सती की पूरे गांव में जय जयकार होगी। तब सभी सातों भाई भाभियों ने वनड़िया देव के पांव छूकर उससे आशीर्वाद लिया। तब वनड़िया देव ने भंवरे का रूप बनाया और देखते देखते ही अंतर्ध्यान हो गया। सातों भाइयों की बहन उस समय सो रही थी। उसे तो इस बात की भनक तक भी नहीं थी कि उसके साथ क्या घटित हुआ। जब वह सुबह सोकर उठी तो सातों भाई भाभियों ने अपनी बहन को पूरी सच्चाई बताई और अपनी गलती की क्षमा मांगी। भाभियों ने भी अपनी प्यारी ननद से अपनी गलती की क्षमा मांगी। फिर कुछ दिनों के बाद गांव में विष्णु भगवान का मंदिर बनकर तैयार हो गया। मंदिर के ऊपर सोने का कलश चढ़ाने का समय आया। तब बड़े-बड़े पुरोहितों ने, ज्ञानी महात्माओं ने राजा से कहा कि हे राजा जी, विष्णु भगवान के मंदिर का कलश तो कोई सती ही चढ़ा सकती है। तब राजा ने पूरे गांव में ये ढिंडोरा पिटवाया कि जो भी सती हो वह मंदिर के कलश को स्थापित करने के लिए आगे आए। तब पूरे गांव में कोई भी सती महिला नहीं थी। तब सातों भाई अपनी बहन को लेकर राज दरबार में पहुंचे। तब राजपुरोहित ने राजा से कहा कि अगर यह सती है तो पहले इसकी परीक्षा लेनी पड़ेगी। पहले ये कच्चे सूत को मिट्टी के कलश के गले में लपेटकर कुएं में से पानी निकाल कर लाए और सोने के कलश पर जल से छींटा देवे, तभी यह कलश ऊपर स्थापित हो पाएगा। तब सातों भाइयों ने राजा से कहा कि महाराज, मेरी बहन सती है और यह हर परीक्षा में भी सफल हो जाएगी। तब राजा ने कहा कि अगर तुम्हारी बहन सती है तो गांव के बाहर से कुएं में से पानी लेकर आवे और कलश पर छींटा देवे और कलश चढ़ावे। सातों भाई भाभी अपनी बहन को ढोल बाजे नगाड़ों के साथ गांव के कुएं पर जल लेने के लिए पहुंचे। कच्चे सूत के सात धागों से मिट्टी के कलश को बांधकर कुएं में से पानी निकाला गया। पूरा गांव पनघट पर ये देखने के लिए उमड़ पड़ा। गांव के बहुत से लोगों ने कहा कि सूत टूट जाएगा तो पानी कुएं से कैसे निकलेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। मिट्टी का कलश जब कुएं में से बाहर आया तो कच्चा सूत नहीं टूटा और नहीं एक बूंद पानी नीचे गिरी। कच्चे सूत में सती की ताकत जुड़ गई। पूरे गांव वाले सती की जय जयकार करने लगे। सती अपने सातों भाई भाभियों के साथ मंदिर में वापस आई। मंदिर में पहले से ही राजा रानी, बड़े बड़े पुरोहित और ज्ञानी महात्मा खड़े थे। सती के हाथ में मिट्टी का कलश से भरा हुआ जल देखा तो वो सब भी जय जयकार करने लगे। सती ने मिट्टी के कलश के पानी को सोने के कलश के ऊपर छिड़का तो पल भर में ही सोने का कलश मंदिर के ऊपर अपने आप स्थापित हो गया। यह चमत्कार राजा रानी पुरोहित पंडितों के साथ पूरे गांव वालों ने भी देखा। इस प्रकार आज मैंने आपको चातुर्मास की यह एक पौराणिक कहानी सुनाई। अब हम चातुर्मास का 32वाँ अध्याय सुनेंगे। ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे नारद मुनि, इतनी कथा कहकर शंकर भगवान, माता पार्वती और स्वामी कार्तिकेय सहित मंदराचल पर्वत पर निवास करने के लिए चले गए। पार्वती जी और शंकर भगवान स्वामी कार्तिकेय को बहुत प्रेम करने लगे और स्वामी कार्तिकेय भी रक्त रंग वाला अति तेजस्वी और बलवान हुए। शिव के दूसरों गणों के सहित कभी गाता हुआ, कभी नाचता हुआ, कभी गंगा जी के किनारे पर विचरण करने लगा। तब इंद्र आदि सभी देवता तारकासुर राक्षस से दुखी होकर शिवजी की शरण में आकर स्तुति करने लगे और तारकासुर के वध की प्रार्थना करने लगे। तब शंकर भगवान ने स्वामी कार्तिकेय को तारकासुर राक्षस का वध करने की आज्ञा दी।
स्वामी कार्तिकेय देवताओं की सेना को लेकर उनका सेनापति ग्रहण कर दैत्यों के साथ युद्ध करने के लिए चल पड़े। उस समय देवताओं ने दुंदुभी बजाई, नगाड़े बजाए। देवताओं ने कार्तिकेय के ऊपर फूलों की बरसात करी। तब अग्निदेव ने स्वामी कार्तिकेय को अपनी शक्ति दी, चंद्रमा ने वाहन दिया। सभी देवताओं ने अपने अपने वाहनों पर चढ़कर उसके साथ तारकासुर दैत्य को मारने के लिए, युद्ध करने के लिए युद्ध क्षेत्र पर चल दिए। उस समय देवता और दैत्यों का महाघनघोर युद्ध हुआ। देव सेना ने दैत्य सेना को स्वामी कार्तिकेय के सेनापतित्व में मार मार कर भगाना प्रारंभ कर दिया। इससे दैत्य सेना के रुधिर की नदियां सम्रागण में बहने लगी। देवता अपने अपने वाहनों पर चढ़कर दैत्यों पर अनेक प्रकार के शस्त्रों का प्रहार करने लगे। स्वामी कार्तिकेय ने बाणों की बरसात करके तारकासुर राक्षस को चारों तरफ से ढक दिया। उसी समय स्वामी कार्तिकेय ने एक बाण तारकासुर की छाती पर मारा और वह बाण की पीड़ा से हाहाकार करता हुआ, रुधिर का वमन करता हुआ पृथ्वी पर गिरकर मृत्यु को प्राप्त हो गया। जब तारकासुर की मृत्यु का समाचार देवताओं ने सुना तो आकाश में खुशी के नगाड़े बजने लगे। गंधर्व गण और देवताओं ने स्वामी कार्तिकेय पर पुष्पों की बरसात करी। स्वामी कार्तिकेय ने विजय पाकर अपने माता पिता के चरणों में शीश नवाया और पार्वती जी ने अत्यंत स्नेह के साथ अपने पुत्र का आलिंगन करके उसके माथे को चूमा और प्रेम से गदगद हो गई। तारकासुर राक्षस की मृत्यु के पश्चात उसकी सेना के जो भी दैत्य बचे थे वे जान बचाकर पाताल में भाग गए। ब्रह्मा जी कहते हैं, यह सब कुछ स्वामी कार्तिकेय ने चातुर्मास में द्वादशा अक्षर मंत्र के जपने तथा चातुर्मास के स्नान और व्रत के प्रभाव से ही किया था। उसके पश्चात स्वामी कार्तिकेय क्रोच पर्वत पर जाकर द्वादशा अक्षर मंत्र का श्रद्धा और विधि पूर्वक जप तप करने लगे। ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे नारद मुनि, इतनी कथा कहकर गालव ऋषि ने पेजवन से कहा कि जो मनुष्य चातुर्मास में जप तप स्नान व्रत के साथ द्वादशा अक्षर मंत्र का जाप करता है, दान करता है, वह अक्षय फल को प्राप्त होकर इस संसार के समस्त सुखों को प्राप्त कर मरने के बाद मोक्ष को पाता है। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज मैंने आपको चातुर्मास के महात्म्य के संपूर्ण अध्याय सुनाए हैं। अगर एक साथ आप अध्याय सुनना चाहते हैं तो मैंने अपने चैनल पर चातुर्मास का संपूर्ण महात्म्य के नाम से एक वीडियो डाल रखा है। चार महीने तक इस महात्म्य को सुनने का पूरा फल मिलता है।
मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।